अपने डोक्टर्स को इस फ्यागनुमीटर से मरीजो के बलड प्रेसर नापते हुए देखा होगा आपको ये भी पता होगा कि एक सवस्त इंसान का बलड प्रेसर 120-180 होता है पर इसका असली मतलब क्या है? खून को सिरीर के हर एक पार्ट तक पहुँचाने के लिए हमारा हर्ट इसे पंप करता है इसी प्रेसर के कारण खून आर्टरी एंड वेन में ट्रेवल करता है खून को पंप करने के लिए हर्ट को सिकुडना वे फैलना पड़ता है इस सिकुडने कोसिस्टोल कहा जाता है इस समय घून का हाई बलड प्रेसर के साथ आर्टरी में जाता है, इस प्रेसर को सिस्टोल प्रेसर कहा जाता है, एक सवस्त इंसान में इस प्रेसर का नाप होता है, एटमोस्फेरिक प्रेसर प्लस 120 mm पर HG, फिर हार्ट फैलता है, इस से बलड शरीर से हार्ट में पहुंचता इसे डाइस्टोल कहा जाता है इस समय आर्ट्री वेवेन में प्रेशर घट कर हो जाता है एटमोस्फेरिक प्रेशर पलस 80 mm पर एच जी इसे डाइस्टोलिक प्रेशर कहा जाता है यही है 120 अपोन 80 का कौन सेप्ट